तो स्वागत है आप सभी का एक और न्यू वीडियो पर। आज की वीडियो में मैं आपको आपका प्रैक्टिकल एग्जाम्स की डेट बता देता हूं, क्योंकि अगर आप बोर्ड एग्जामिनेशन की तैयारी कर रहे हैं तो आपके प्रैक्टिकल एग्जाम्स होंगे, उसके बाद आपके बोर्ड एग्जामिनेशन स्टार्ट होंगे, क्योंकि प्रैक्टिकल एग्जाम्स के भी आपके नंबर बोर्ड एग्जामिनेशन का जो रिजल्ट आएगा उसमें ऐड होंगे, तो इस बात का ध्यान रखिएगा। बाकी आगे की वीडियोज़ में मैं आपको बता दूंगा कि आपके एमपी बोर्ड के प्रैक्टिकल्स कैसे होते हैं, बाहर से अगर कोई आता है तो किस तरीके से वाइवा होता है, क्या पूछा जाता है और आपको नंबर उसमें कैसे दिए जाते हैं। आपने अगर कुछ नहीं बताया तो क्या आपको नंबर नहीं दिए जाएंगे, ये सारी चीज़ों के बारे में अपन आगे की वीडियोस में बात करेंगे। बट अभी अपन डेट्स की बात कर रहे हैं और आपके शिक्षा मंत्री इंदर सिंह परमार जी का भी एक स्टेटमेंट सामने आया है ट्वीट के थ्रू, वो भी थोड़ा सा कंफ्यूजिंग है, तो उसके बारे में भी अपन बात करेंगे। अब देखिए स्क्रीन पर आप देख सकते हैं कि ट्वीट में आपको क्या बताया जा रहा है कि आपके तेरह फरवरी से बोर्ड एग्जामिनेशन स्टार्ट हो जाएंगे, जबकि आपके जो बोर्ड एग्जामिनेशन है वो एक मार्च से स्टार्ट होने हैं। अब ये थोड़ा सा ट्वीट करने का तरीका होता है ताकि थोड़ा सा जो ट्वीट है वो अट्रैक्टिव बन जाए, क्योंकि बच्चे एकदम से परेशान हो जाएं कि ये क्या हो गया, फिर से हमारे तेरह फरवरी से एग्जाम हो रहे हैं जबकि हमारे मार्च में एग्जाम होने थे। और वहीं पर नीचे आप देखोगे तो यहाँ पर आपको क्या बताया जा रहा है कि तेरह फरवरी से आपकी प्रायोगिक परीक्षा यानी कि आपके जो प्रैक्टिकल एग्जाम्स हैं वो स्टार्ट होंगे और आपके जो बोर्ड एग्जाम्स हैं वो आपके एक मार्च से ही स्टार्ट होंगे। बट अगर आप मेरे सब्सक्राइबर हो तो आपको कंफ्यूज होने की कोई भी ज़रूरत नहीं है, क्योंकि मैंने आपको कई बार बताया है कि आपके बोर्ड एग्जाम एक मार्च से शुरू होंगे। जो आपका टाइम टेबल आया था वो आपका सही है और उसी में आपको इन्फॉर्मेशन दी गई थी कि आपके प्रैक्टिकल एग्जाम सबसे स्टार्ट हो जाएंगे। अगर आपने नीचे पॉइंट में नहीं पढ़ा है तो स्क्रीन पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर भी आपको बताया गया था कि तेरह फरवरी से छब्बीस फरवरी के बीच में आपके प्रैक्टिकल एग्जाम्स हो जाएंगे। और वहीं अगर आपने प्राइवेट फॉर्म भर रखा है तो आपके एग्जाम के बीच में ही आपका जो भी सेंटर रहेगा वहाँ पर जो भी टीचर रहेंगे वो आपको बता देंगे कि कब आपका प्रैक्टिकल एग्जाम होगा, तो आपको तैयारी करके जाना है। तो आज की वीडियो में इतना ही। प्रैक्टिकल एग्जाम की डेट आपको समझ में आ गई होगी, तेरह फरवरी से आपके प्रैक्टिकल एग्जाम स्टार्ट हो जाएंगे। और एमपी बोर्ड के प्रैक्टिकल एग्जाम में आपको कैसी कॉपी दी जाएगी, क्या आपको वहाँ पर आंसर करने पड़ेंगे या फिर कैसा वाइवा होगा, क्या पूछा जाएगा आपसे, कैसे नंबर दिए जाएंगे, उनके बारे में मैं आपको आगे वीडियोस बना के दूंगा, तो सब्सक्राइब करके ज़रूर से रखिएगा। और अगर आपके फ्रेंड्स अभी तक यहाँ पर कनेक्ट नहीं हुए हैं तो ज़रूर से कर दीजिए, क्योंकि अब आपके एग्जाम में काफ़ी कम टाइम बचा हुआ है और मैं आपको एक सीरीज़ दे रहा हूँ जिसे देखकर आपके बोर्ड एग्जामिनेशन में काफ़ी ज़्यादा मदद हो जाएगी, तो उस सीरीज़ को ज़रूर से जाके देखिएगा।